अगर आप नौकरी पेशा व्यक्ति हैं तो ईपीएफ यानी एम्प्लॉय Provident Fund के बारे में जानते ही होंगे। हर महीने सैलरी से पैसे कटकर इसमें जमा होते रहते हैं, जिससे नौकरी करने वालों का भविष्य फाइनेंशियली सुरक्षित रहे। इमरजेंसी सिचुएशन में पैसे की व्यवस्था के लिए लोग अक्सर इस फंड से पैसा निकालते हैं, लेकिन इस फंड से पैसा निकालने का प्रोसेस लंबा और झेलाऊ होता है। इसी को आसान बनाने के लिए और लोगों को राहत देने के लिए हाल ही में दिल्ली में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी ईपीएफओ की सोलहवीं जोनल मीटिंग हुई है, जिसमें तय किया गया कि ईपीएफ सिस्टम के लिए छह महीने में सेंट्रलाइज्ड आईटी सिस्टम बना लिया जाएगा। बैठक में ऑटो सेटलमेंट की लिमिट को एक लाख करने का सुझाव दिया गया है। साथ ही एलिजिबिलिटी चेक के लिए सिस्टम को मजबूत करने और डेथ क्लेम के प्रोसेस को डिजिटल करने का सुझाव दिया गया है। यह जानकारी मीटिंग में बैठने वाले एक NDTV Profit के सूत्र ने दी है। हालांकि एक लाख की लिमिट जो दी जा रही है ऑटो सेटलमेंट के लिए वो कुछ ही मामलों में होगी, जैसे घर खरीदते समय, शादी में खर्च के लिए, पढ़ाई और बीमारी में पैसों की जरूरत के समय। बता दें कि कुल क्लेम का 60% जो होता है वो इन्हीं चार मामलों में रहता है। इन्हें फॉर्म इकतीस के द्वारा क्लेम किया जाता है। इस फॉर्म को ईपीएफ एडवांस फॉर्म भी कहते हैं। श्रम और रोजगार मंत्रालय और EPFO Structural Reforms करने के लिए साथ मिलकर काम कर रहे हैं, जिसके लिए कुल छह महीने के अंदर तीन टाइमलाइन तय की गई है। पहली टाइमलाइन यानी शुरुआती टारगेट को पाने के लिए टाइमलाइन जो तय की गई है वो 30 जून की रखी गई है। मीटिंग में और कुछ महत्वपूर्ण और भी मुद्दों पर बात हुई। ये मुद्दे नौकरी करने वालों के लिए और नौकरी देने वालों के लिए दोनों के समस्याओं से संबंधित थी, जिसमें नौकरी करने वाले लोगों के लिए सोशल सिक्योरिटी को मजबूत करने का मुद्दा था और नौकरी देने वालों के लिए business आसान करना सबसे ज्यादा फोकस में था। मीटिंग में तय किया गया कि नए सिस्टम में बैंक खातों का वेरिफिकेशन एनपीसीआई के द्वारा किया जाएगा, जिससे कि हर क्लेम में अकाउंट के वेरिफिकेशन का प्रूफ न देना पड़े। एक सुझाव और दिया गया है जो प्राइवेट नौकरी करने वालों के लिए काफी फायदेमंद होगा। इस सुझाव में कहा गया है कि पुराने अकाउंट के बैलेंस का ट्रांसफर नए अकाउंट में ऑटोमेटिक करने की सुविधा दी जाए। साथ ही क्लेम के मामलों का जल्द से जल्द निपटारा हो, क्लेम के रिजेक्शन को कम किया जाए, आईटी सिस्टम को अपडेट करने और पेंशन से रिलेटेड मुद्दों पर भी मीटिंग में गंभीर बातचीत हुई। तो ये थी आपके काम की खबर। काम की ऐसी ही खबरों के लिए NDTV Profit Hindi को सब्सक्राइब कीजिए और इस जानकारी को अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, इस वीडियो को शेयर कीजिए।